हलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत एक बार फिर से मैं हूँ विश्वर तो आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि गोगल डॉक्स में ड्रॉप डाउन लिस्ट कैसे बनाते हैं हम पास या फेल के लिए ड्रॉप डाउन लिस्ट बना कर देखेंगे अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने कुछ नाम लिए हैं यहाँ पर मार्ग्स है और इस कॉलम में हम पास और फेल के लिए एक ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाएंगे अब माल लिजे कि इस से शुरू करना है तो हमने करसर यहाँ पर रखा उसके बाद हमने ओपर के रिबन में इंसर्ट एप पर इस पर क्लिक कर दीजे उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए यह है drop down list का option ठीक है इस पर जब आप click करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर document drop down का option आएगा यह कुछ मैंने बनाया हुआ है पहले से ही तो आपको show कर रहा है कुछ preset show कर रहा है अब माल लिजे कि आपको एकदम नया बनाना है तो इस plus sign पे आप click कर दीजे ठीक है तो आपके सा option है आप चाहें तो यहां plus sign पर add करके और भी option जोड़ सकते हैं तो हमें फिलाल सिर्फ दो की जरूरत है तो हम इन दोनों को यहां से हटा देते हैं यह delete हम नहीं आपके क्लिक किया अब पहला अलाम ले ले लेते हैं पास ठीक है पी डबल एस और यहां से color change कर देते हैं green ठी ठीक है मैंने जैसे बताया कि अगर आपको और भी option चाहिए तो यहां plus sign पर प्लिक करके option add करते जाएंगे ठीक अब यहां से आप save पे click कर दीजे तो आप देखेंगे यहां पर यह drop down list आ चुकी है अच्छा बाकी में कैसे जाना वह भी मैं अभी बताता हूं फिलाल यहां आप दे सकते हैं तो कैसे आप इस्तमाल करेंगे इस arrow पे click करिए और यहां से आप fail या pass select कर सकते हैं जैसे कि यह अगर लिजे fail है तो हमें यहां पर fail पर click करना है और यह देखें यहां पर fail आ गया अच्छा अब नीचे भी बाकी cells में यह add करने के लिए हमें क्या करना है इ अपना option select करते जाएए देखें